Hello and welcome to Advit Humanities Classes. आज हम class 11 की economics शुरू करने जा रहे हैं और हम फर्स्ट चैप्टर से शुरू करेंगे। फर्स्ट चैप्टर है इंट्रोडक्शन, और इस तरह से हम सारे चैप्टर अपलोड करूंगा आपको और समझाऊंगा अभी। सो, पहला चैप्टर हम देखते हैं इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में कुछ टर्म है जो कि हमें समझना है, और ये टर्म है पहला इकोनॉमी क्या होता है, then, uh, what is production, consumption क्या होता है, इन्वेस्टमेंट और कैपिटल फॉर्मेशन क्या होता है, एंड then finally, uh, scarcity. ठीक है, सो पहले देखते हैं इकोनॉमी। इकोनॉमी क्या होता है? ये एक सिस्टम है जिसमें कि people earn their living. So economy क्या है? एक सिस्टम है। It is a system in which people earn their living. ठीक है, एक सिस्टम है जिसमें कि हम कमाते खाते हैं। ठीक है, so it is system which provide people the means to work and earn their living. तो हमें काम मिलता है इस सिस्टम में और उसमें हम अपना, अ, जीना बसर करते हैं इसमें। ठीक है, सो नेक्स्ट है प्रोडक्शन क्या होता है। कुछ टर्म है हम समझने की कोशिश करते हैं before starting the chapter. Production, production मतलब होता है कि एडिंग वैल्यू टू समथिंग। कोई भी चीज़ में वैल्यू ऐड करने को हम प्रोडक्शन बोलते हैं। So adding value to, to something. ठीक है, जैसे क्या होता है, अगर मान लो कि हमने, मैंने एक लकड़ी लेके आया और उसमें चेयर बना दिए। सो लकड़ी जो था वो टू हंड्रेड रुपीज़ का था, और जब चेयर बनाने के बाद मैंने उसको फोर हंड्रेड में बेच दिया। सो मैंने कितना वैल्यू ऐड किया इसमें, two hundred rupees. So two hundred rupees is nothing, nothing but production. So adding value to something is called production. Manufacturing something and thereby selling it higher prices, that is called production होता है। ठीक है, नेक्स्ट है कंजम्पशन, मतलब reduction of utility. Reduction of utility is called consumption. ठीक, मतलब क्या होता है, जैसे मान लो कि मैंने कुछ खरीदा उसको यूज़ किया, तो अगर दो दिन मैंने यूज़ किया तो उसमें दो दिन का जो उसका यूजफुलनेस था वो कम हो गया, and this is called consumption. So either consuming something या रिड्यूसिंग the utility. जैसे मान लो कोई हम फ्रूट खरीदते हैं वो कंज्यूम करते हैं, बट what about shirts हो गया, स्लीपर हो गया, शूज हो गया, ये कैसे, how do we consume these things. So actually हम उसको यूज़ करते हैं, जब यूज़ करते हैं तो उसका यूटिलिटी पहले के मुकाबले कम हो जाता है, यूजफुलनेस पहले के मुकाबले कम होता है, and this is called consumption. ठीक है, नेक्स्ट है इन्वेस्टमेंट, मतलब कैपिटल इन्वेस्टमेंट, या इसको हम कैपिटल फॉर्मेशन भी बोलते हैं, यानी कि पैसा इन्वेस्ट करना जिससे कि कंट्री का प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ जाए। जैसे मान लो मेरे पास एक मशीन है, मैंने और एक मशीन ले लिया, पहले एक मशीन से सौ बनाते थे, अब आफ्टर हैविंग दिस मशीन मैं और सौ बना रहा हूँ। So this is called investment. So when we invest money in something it means that your production capacity has increase now. <coughs> आप पहले के मुकाबले ज़्यादा बना रहे हो, दिस इज कॉल्ड इन्वेस्टमेंट, ठीक है। And then, uh, next is that scarcity क्या होता है? स्कार्सिटी मतलब होता है कमी। वैसे स्कार्सिटी का मतलब होता है कि refers to the limitation of supply in relation to demand of a commodity, that is called limitation of supply, limitation of supply in relation to, to demand, ठीक है। अगर मान लो कोई भी चीज़ की डिमांड ज़्यादा और सप्लाई कम है तो हम उसको बोलते हैं there is scarcity of something. मान लो एक आइलैंड है सपोज, इसमें थाउजेंड लीटर जो है पानी है, लीटर पानी है और दो लोग हैं, ओनली टू परसेंट लिविंग, तो हम नहीं बोल सकते हैं there is, uh, there is scarcity of water here. लेकिन अगर मान लो इसी आइलैंड पे फाइव हंड्रेड लोग रहने लगते हैं, देन ऑब्वियसली थाउजेंड लीटर पानी जो है कम हो जाएगा। सो यहाँ पे डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई कम है, so there is scarcity. But इस सिचुएशन में डिमांड, uh, सप्लाई ज़्यादा है, डिमांड कम है, तो देयर इज नो स्कार्सिटी। तो always scarcity is related to demand of a product. When demand is more than supply of anything then we can say there is scarcity. So ये कुछ डेफिनेशंस, कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स है जो कि हमें, हमने समझने की कोशिश की यहाँ पे। नेक्स्ट हम देखते हैं, so now, uh, let us see positive and negative economy क्या होता है। सो पॉजिटिव इकोनॉमी मीनिंग हम देखते हैं सबसे पहले। तो मीनिंग क्या है कि इसका, कि किस तरह से, uh, ये deal with what is and how the economic problem are actually solve. What is, is और how economic problem are actually solve, ठीक है। देखो हम यहाँ बात करें जो है उसके बारे में बात करते हैं। आ, जैसे कि हम इसमें देखते हैं कि किस तरह से, अ, इकोनॉमी जो है कॉन्स्टेंटली राइज हो रहा है। हम देखते हैं किस तरह से इनइक्वालिटी ऑफ इनकम हमारे इकोनॉमी में है, जो है अगर उसके बारे में हम बात करते हैं then it is called positive economy. और यहाँ पे जो होना चाहिए ऑट टू बी और शुड बी, यहाँ पे क्या है ऑट टू बी और शुड बी। अगर मान लो हम बात करते हैं हमारे इकोनॉमी कैसा होना चाहिए, ऑट टू बी, ठीक है, O U ought to be, ठीक है, ought to be and should be, क्या होना चाहिए हमारे इकोनॉमी। जैसे हमारे एम्प्लॉयमेंट, अ, अनएम्प्लॉयमेंट ख़त्म होना चाहिए, प्राइस कम होना चाहिए। अगर हम इसके बारे में बात करते हैं यानी we are talking about negative economy, ठीक है। वेरिफिकेशन, हम इसको फैक्ट के थ्रू वेरीफाई कर सकते हैं, फैक्ट के थ्रू हम इसको वेरीफाई कर सकते हैं, और ये can not be verified, can't be verified, ठीक है, मान लो कि हम यहाँ पे हमारे इकोनॉमी कैसे इकोनॉमिक ग्रो हो रहा है कि नहीं हो रहा है, अ, तो हम उसको जीडीपी देख के हम पता लगा सकते हैं। एम्प्लॉयमेंट का फैक्ट, एम्प्लॉयमेंट का जो भी फिगर है उसको देख के हम बोल सकते हैं कि एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज हो रहा है डिक्रीज हो रहा है। बट यहाँ पे शुड भी होना चाहिए, that can not be verified through fact. Purpose क्या है इसका? इसका पर्पस है कि, अ, to real description of an economic activity. ये रियल डिस्क्रिप्शन की बात करते हैं, क्या real of an economic problem, जैसे कि क्या क्या प्रॉब्लम है हमारे इकोनॉमी में, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़ रहा है घट रहा है, एम्प्लॉयमेंट क्या हो रहा है, जीडीपी कैसे हो रहा है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट क्या है, वो सारी चीज़ के बारे में हम बात करते हैं। सो रियल डिस्क्रिप्शन। और यहाँ पे हम क्या बात करते हैं कि अपना इंडिविजुअल ओपिनियन जो है उसके बारे में बात करते हैं। सो ये सजेस्टिव होता है और इंडिविजुअल, इंडिविजुअल ओपिनियन की बात करते हैं, मतलब क्या सजेस्टिव होता है। हम सजेस्ट करते हैं कि हमारे इकोनॉमिक ग्रो होना चाहिए, हम सजेस्ट करते हैं प्राइस कम होना चाहिए। सो अगर हम, सो पर्पस क्या है, ये रियल डिस्क्रिप्शन है और ये सजेस्टिव होता है या ओपिनियन बेस्ड होता है। ठीक है, सो सजेस्टिव होता है, ये सजेस्टिव नहीं होता है। So, uh, positive economy is not suggestive और ये क्या होता है, सजेस्टिव होता है। ठीक है, वैल्यू जजमेंट इसमें जो है उसके बारे में बताते हैं। सो आपका ओपिनियन या value judgement, so there is no value judgement, there is no value judgement. ठीक है, और ये वैल्यू जजमेंट का आपको क्या अच्छा लगता है क्या बुरा लगता है उसके ऊपर आप यहाँ पे, so it is based upon on value judgement. ठीक है, एग्जाम्पल क्या है इसका, जैसे कि what is, uh, Indian economy जो है कॉन्स्टेंटली राइज हो रहा है, export what is, uh, export is increasing, जैसे मान लो एक्सपोर्ट जो है इज इंक्रीजिंग हो गया और यहाँ पे export should increase, should increase. ठीक है, सो इस तरह से demand, uh, price are very high, price should be low. So इस तरह का एग्जाम्पल से हम इसको समझ सकते हैं। सो समझ में आ गया ये पॉजिटिव और नेगेटिव इकोनॉमी के बारे में। सो हम देखते हैं अब, सो हम देखते हैं यहाँ पे माइक्रो इकोनॉमी और मैक्रो इकोनॉमी का क्या डिफरेंस है। So micro economy, micro economy का मीनिंग क्या होता है कि micro economy that part of economy theory which study the behaviour of individual unit, यानी कि it study the behaviour of individual unit, ठीक है। और यहाँ पे it study the behaviour of aggregate of economy, so it study the behaviour of aggregate of the economy as a whole, aggregate of the as a whole. So इससे क्या पता चलता है कि ये इंडिविजुअल के बारे में पढ़ता है और ये पूरा इकोनॉमी एज ए होल के बारे में पढ़ता है। सो टूल्स क्या होता है, डिमांड एंड सप्लाई होता है, डिमांड एंड सप्लाई, ठीक है। और इसमें क्या होता है, एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई होता है इसके अंदर। इसमें इसका टूल्स क्या होता है, aggregate demand, demand and aggregate supply, ठीक है, एग्रीगेट सप्लाई। और एग्जाम्पल क्या है, जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल हम देख लेते हैं कि, अ, इंडिविजुअल, अ, इनकम हो गया, इंडिविजुअल आउटपुट हो गया, इंडिविजुअल इनकम या इंडिविजुअल आउटपुट, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो गया, एग्रीगेट डिमांड, यहाँ पे नेशनल इनकम हो गया, नेशनल इनकम या नेशनल आउटपुट। तो यहाँ पे हम जब देखते हैं कि इंडिविजुअल बिहेवियर के बारे में पढ़ते हैं, इंडिविजुअल यूनिट्स के बारे में पढ़ते हैं, तो उसको बोलते हैं माइक्रो। आई मतलब इंडिविजुअल हो गया, ठीक है। माइक्रो मतलब इकोनॉमी एज ए होल, जब पूरा इकोनॉमी के बारे में पढ़ते हैं। इसमें demand, individual demand, individual supply होता है। यहाँ पे हम देखते हैं कि पूरा economy aggregate demand aggregate supply आता है इसके अंदर, पूरा कंट्री का डिमांड, पूरा कंट्री का सप्लाई। जब हम इस माइक्रो इकोनॉमी देखते हैं, इसका क्या एग्जाम्पल है, इंडिविजुअल इनकम हो गया, एक बंदे का कितना इनकम है, एक बंदे का आउटपुट कितना है। यहाँ पे हम देखते हैं पूरा कंट्री का इनकम, पूरा कंट्री का आउटपुट। तो इस तरह से हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं in, uh, micro and macro economy. Macro मतलब इकोनॉमी एज ए होल, ठीक है। अब आता है नेक्स्ट, इकोनॉमिक प्रॉब्लम क्या होता है, वाई डज इट अराइजेस, ठीक है। सो इकोनॉमिक प्रॉब्लम मतलब actually problem of making choices is called economic problem. So in order to satisfy और want with limited resources. So what is economic problem? Problem of making, making choices, ठीक है, uh, to maximize our satisfaction.
To maximize our satisfaction with limited resources, with limited resources. ठीक है। So what is economic problem? Problem of making choices. क्यों हम चॉइस करते हैं? मान लो आपके पास एक, टू, थ्री, फोर चीज़ है, तो सा-, so you have to make choices that which one gives you maximum satisfaction, जिससे कि आपका रिसोर्सेस वेस्ट ना हो, लिमिटेड रिसोर्सेज अच्छी तरह यूटिलाइज हो पाए। अब एक दूसरा क्वेश्चन आता है कि why does economic problem arises, ये प्रॉब्लम क्यों अराइज होता है? सो प्रॉब्लम अराइज होने का तीन कारण है कि एक तो wants are unlimited, resources are limited and resources are alternative. समझते हैं इसको। वांट्स आर अनलिमिटेड, देखो हर, अ, इकोनॉमी में कहीं भी कोई भी कंट्री में वांट्स जो अनलिमिटेड है, ये भी चाहिए वो भी चाहिए सब कुछ चाहिए, लेकिन जो उस वांट को सेटिस्फाई करने के लिए रिसोर्सेज जो होता है वो लिमिटेड है। All the resources are limited in nature. So हम अपने सारे वांट को सेटिस्फाई नहीं कर सकते। सिर्फ ये रिसोर्सेज अगर लिमिटेड होता, वांट्स अनलिमिटेड और रिसोर्सेज लिमिटेड होता तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होता। लेकिन रिसोर्सेज का ऑल्टरनेटिव है। ऑल्टरनेटिव मतलब क्या होता है कि मान लो you have ten rupees, so this ten rupees can buy you ice cream also, can buy you pen also, can buy in I mean chips खरीद सकते हो आप इससे, but you can not buy all the three with the ten rupees. So यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, so this is resources can put to different use and this is called alternate use. Alternative use मतलब रिसोर्सेज जो है उसको हम बहुत सारे यूजेज होते हैं, uh, लेकिन since resources are limited we can not put to all the use. अब जैसे मान लो दस रुपये है रिसोर्सेज, मान लो सपोज ये दस रुपये हमें आइसक्रीम भी खरीद सकता है, पेन भी खरीद सकता है, आ, के ये आपका चिप्स भी खरीद सकते हैं, लेकिन सारे तीनों चीज़ नहीं खरीद सकते, तो हमें चॉइस करना पड़ता है ज़्यादा जरूरी है। मान लो आपको चिप्स ज़्यादा चाहिए तो आप स्पेंड, अगर आपको ये ज़्यादा चाहिए तो इसको खरीद लोगे, या ये चाहिए तो इसको खरीद लोगे। इस तरह से अगर मान लो ये, ये जो टेन रुपीज़ सिर्फ चिप्स खरीदता है तो कोई दिक्कत नहीं था, हमें चूज़ करने की जरूरत नहीं है, हमें क्या करना है चिप्स खरीद लेना है। लेकिन, लेकिन since resources have alternative then it can be, तो हमें चूज़ करना पड़ता है जो कि आपको ज़्यादा सेटिस्फैक्शन दे उस पर आप इसको लगाओ। तो इस तरह से unlimited want, limited resources and resources have alternative. आपको समझ में आ गया what do mean by alternative, कि resources can be put to different use. एक रिसोर्सेज को हम जैसे मान लो कि कोयला है, कोल है, तो इसके can be use for domestic purpose के लिए या आपको जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, दोनों काम में आ सकता है। देखो अल्टरनेटिव है। तो अगर मान लो कोयला जो है हमारे पास, उसको सिर्फ हम इलेक्ट्रिसिटी बना सकते हैं, तो फिर हमें कोई चॉइस करने की जरूरत नहीं है। Whenever you have to use this coal, you have to use for the production of electricity only. So this, इस तरह से हमें चूज कर, क्यों चूज करना पड़ता है, रिसोर्सेज का बहुत सारे यूजेज होते हैं और हम सारे यूज नहीं कर, सारे जो ज़रूरत है उसको नहीं बना सकते हैं क्योंकि हमारे पास रिसोर्सेज लिमिटेड है। तो हमें out of, out of various want we have to choose one of, one of the want which is more important so that we can utilize the limited resources, and this is, this is the reason why economic problem arises. अगर मान लो कि रिसोर्स अनलिमिटेड होता तो कोई दिक्कत नहीं है, जो भी चाहे बनाओ, जो मर्जी हो बनाओ, जो मर्जी हो करो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ऐसा है नहीं। So this is called economic problem and why economic problem arises, ठीक है। So now so central problem of an economy. So central problem क्या होता है? वो problem that is faced by all the economy of the world, चाहे वो डेवलप हो, अंडर डेवलप हो, कोई भी हो, इंडिया हो, यूएसए हो, all the economy of the world faces the central problem. Why all the economy faces? Because her economy में uh, जो होता है रिसोर्सेज लिमिटेड होता है, वांट्स अनलिमिटेड होता है और रिसोर्सेज का अल्टरनेटिव यूज होता है। सो इसीलिए हर इकोनॉमी को फेस करना पड़ता है सेंट्रल प्रॉब्लम। कौन कौन से सेंट्रल प्रॉब्लम होते हैं? वो प्रॉब्लम देखो, central problem are those problem faced by all the economy of the world. Doesn't matter वो डेवलप हो या अंडर डेवलप हो, हो सकता है डेवलप इकोनॉमी हो या, या और अंडर डेवलप इकोनॉमी हो, सबको फेस करना पड़ता है, ठीक है। सो ये है सेंट्रल प्रॉब्लम। अब तीन तरह के सेंट्रल प्रॉब्लम होते हैं। पहला तो है कि what to produce, what to produce, ठीक है। सेकेंड है for whom to produce, what to produce, how to produce. Second जो है क्या है, how to produce, और थर्ड है for whom to produce. So पहला है what to produce है and in what quantity, in what quantity, ठीक है। समझते हैं हम इसको क्या है। सो what to produce, देखो हम सब कुछ तो बना नहीं सकते हैं क्योंकि रिसोर्सेज लिमिटेड है, तो हमें डिसाइड करना पड़ता है कि whether we should produce wheat और राइस, या वेदर वी शुड प्रोड्यूस, चाहे तो हम वीट उगा ले, सो ठीक है, आइदर वीट हो, हो गया या राइस उगा ले, या वार गुड हो गया, या हम कंज्यूमर गुड बनाएं। सो कुछ भी हमें डिसाइड करना पड़ता है whether you want to go for wheat और राइस, इसमें से दोनों में से, या वार गुड बनाओ या कंज्यूमर गुड बनाओ। वार गुड मतलब वो तो लड़ाई के लिए जो बनाना पड़ता है, या आप कंज्यूमर मतलब लोग कंज्यूम कर सके वो बनाओ। सो हमें डिसाइड करना पड़ता है। सो अगर मान लो कंट्री ने डिसाइड कर लिया, और डिपेंड करता है क्या प्रायोरिटी है कोई भी कंट्री का। अगर मान लो वार चल रहा है दूसरे कंट्री के साथ, तो उस समय भी should और we generally go for war goods के लिए जाते हैं। अगर मान लो सब नॉर्मल है तो we try to produce more of consumer goods. हाँ, अगर मान लो कि इकोनॉमी में वीट की ज़रूरत है ज़्यादा तो we produce wheat and less of rice. अगर हम राइस की ज़रूरत है, सो इस तरह से कंट्री हैज़ टू डिसाइड, क्योंकि क्योंकि कंट्री दोनों नहीं उगा सकता है क्योंकि रिसोर्सेज लिमिटेड है, और अगर हम ज़्यादा एक बनाते हैं तो दूसरे को कम करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे मान लो कि वहाँ पे एक प्लॉट ऑफ लैंड है, अब इस प्लॉट ऑफ लैंड में चाहे तो आप वीट उगा लो या राइस उगा लो। आपने डिसाइड किया कि पूरा का पूरा लैंड जो है वीट के लिए यूज करेंगे, तो you are not producing anything, ये जीरो बना रहे हो, और ये पूरा का पूरा सपोज ये हंड्रेड के हो रहा है। अगर आपने डिसाइड किया नहीं हमें थोड़ा राइस भी उगाना है, वीट भी उगाना है, so this is the combination that you have to decide कि हाउ मच, uh, क्या उगाएँ पहले, वीट उगाएँ या राइस उगाएँ। या अगर आप पूरे आप रिसोर्सेज लगा रहे हो वार वुड के लिए तो again there will be nothing left for the consumer goods. अगर सारे कंज्यूमर गुड्स के लिए रिसोर्सेज यूज कर रहे हो तो you won't be having anything for the war goods. या you want to go for different combination, थोड़ा वार गुड थोड़ा कंज्यूमर गुड, ये भी कर सकते हो। So this is called what to produce. और आपने डिसाइड कर लिया क्या बनाना है, सपोज आपने डिसाइड कर लिया हमें वीट उगाना है तो कितना वीट उगाना है depending upon the requirement of the country. So ठीक है, सो नेक्स्ट है how to produce. So basically जो ये क्या होता है, टेक्निक ऑफ प्रोडक्शन होता है। क्या बोलते हैं, technique of production. Actually there are two technique, एक तो capital intensive, capital, capital intensive technique और दूसरा labour intensive, labour intensive technique of production होता है। सो, अगर हम लेबर इंटेंसिव मतलब होता है कि लेबर ज़्यादा यूज करेंगे हम, हाँ, और कैपिटल इंटेंसिव मतलब मशीनरी ज़्यादा यूज करेंगे, जैसे मशीन, मशीनरी ज़्यादा यूज करेंगे। अगर मान लो कि कोई कंट्री है जहाँ पे already there is problem of unemployment, तो वहाँ पे हम पूरा कैपिटल इंटेंसिव पे नहीं जा सकते, हमें लेबर यूज करना पड़ेगा। अदरवाइज अगर हम सारा मशीन यूज करते हैं तो और ज़्यादा प्रॉब्लम ऑफ एम्प्लॉयमेंट जो है और ज़्यादा, अ, ख़राब हो सकता है, इसलिए हमें लेबर इंटेंसिव जाना पड़ेगा। लेकिन कोई कंट्री में जहाँ पे कि लोग नहीं है काम करने के लिए, फ्रांस वगैरह जहाँ पे, अ, there is less supply of labour, तो उस सिचुएशन में वो कंट्री मशीनरी पे ज़्यादा डिपेंड कर सकता है। तो that is called machine, uh, capital intensive. So depend करता है इकोनॉमी का क्या सिचुएशन है उसके ऊपर हमें डिसाइड करना पड़ता है कि हम कौन से टेक्निक इस्तेमाल करें, अ, चीज़ों को प्रोड्यूस करने के लिए। And for whom to produce is basically, uh, uh, it is a question of distribution of income. ये क्या है, क्वेश्चन ऑफ, ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, of income, of national income, ठीक है। आ, कैसे डिस्ट्रीब्यूशन है आपको पता है कि, अ, generally goods are produce, uh, uh, by, uh, produce with the purpose of selling in the market. और अगर मान लो कि अब देखो यहाँ पे क्या है कि नेशनल इनकम मान लो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट है, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट है, मतलब इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम है तो, और एक हो सकता है कि, अ, income is not equally distributed, income is not equally distributed, ठीक है। तो अगर मान लो इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है इनकम इकोनॉमी में, तो everybody will have income, everybody, so goods will be, everybody will have income, so goods क्या है सबके लिए बनाया, फॉर एवरीबडी, ठीक है। सो गुड्स will be produce, सबके पास परचेसिंग पावर है, सबके पास इनकम है, तो गुड्स will be produce. अगर मान लो income is not equally distributed, उस सिचुएशन में goods will be produce only for those who have purchasing power, यानी कि रिच क्लास के लोगों के लिए बनाया जाएगा अगर इनकम इक्वली डिस्ट्रीब्यूट नहीं है तो। एक और इसमें फैक्टर है कि क्या इकोनॉमी कैपिटलिस्ट है या सोशलिस्ट है। अगर मान लो इकोनॉमी कैपिटलिस्ट है तो वहाँ पे, अ, मार्केट डिसाइड करता है, परचेसिंग पावर डिसाइड करता है, तो आमतौर पे goods are produce for those who can purchase, हमेशा सामान उसी के लिए बनाया जाता है जो खरीद सकते हैं, जहाँ से प्रॉफिट मिल सके। लेकिन सोशलिस्ट इकोनॉमी में क्या होता है कि everything is control by government. क्या होता है, गवर्नमेंट कंट्रोल करता है, और government is there for everybody. So government ऐसा चीज़ बनाता है जो सबके लिए इस्तेमाल के लिए हो, ना कि किसी खास सेक्शन के लिए बनाता है। सो ये भी एक कैपिटलिस्ट या सोशलिस्ट इकोनॉमी है। अगर कैपिटलिस्ट है तो goods are generally produce for those who can purchase it, वो ब-, उसके लिए बनाता है जो कि खरीद सके। लेकिन सोशलिस्ट इकोनॉमी में everything is control by government, खेतों, खेत से लेके इंडस्ट्री, मिल, सब कुछ गवर्नमेंट करता है, और जो भी प्रॉफिट होता है that is use for everybody. आ, तो उस सिचुएशन में goods are generally produce for everybody, ना कि उसके लिए बनाया जाता है जो कि who has more money. So this is the problem of what to produce, how to produce and for whom to produce. ठीक है, होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। आ, अगर आपको समझ में आ गया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। So thank you for watching, thank you. और इसमें दो तीन टॉपिक इस चैप्टर में रह गया है। एक अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या होता है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, दूसरा marginal rate of transformation and then PPC curve. ठीक है, सो ये तीनों हम पढ़ेंगे अगले वीडियो में। So thank you for watching. So next है हमारा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। ठीक है, सो हम कर रहे हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। सो होता है क्या opportunity cost? So opportunity cost मतलब होता है next best cost of next best alternate forgone, cost of, of next best alternate foregone. मतलब इसका मतलब क्या होता है कि अगर मान लो कि एक इंडिविजुअल है जिसको कि एक जॉब मिल रहा है, प्यून का जॉब है, अगर मान लो उसे उसमें फाइव थाउजेंड मिल रहा है, दूसरा जॉब उसके पास है जो कि क्लर्क का, जैसे मान लो उसको उसमें मिल रहा है सेवन थाउजेंड, और तीसरा जो है हेड क्लर्क है उसमें उसको मान लो टेन थाउजेंड मिल रहा है। सो क्या करेगा कि सेवन थाउजेंड का जॉब उसने, he will leave this job and accept the job of head clerk because he is getting better. So उसने क्या सेक्रीफाइस किया, नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेट फॉरगॉन या सेक्रीफाइस। तो ही sacrifice the job of next best, तो ये था ना, ये नहीं था, ये तो सेकेंड बेस्ट था, नेक्स्ट बेस्ट जो था ये। So what he sacrifice to get something is the cost of getting the job of head clerk. So यहाँ पे क्या होता है, cost of next best alternate foregone. जैसे कि मान लो कि सपोज एक uh, लकड़ी है हमारे पास और इसको मैं चाहे तो चेयर बना सकता हूँ या हम मैं टेबल बना सकता हूँ, ठीक है। अगर मान लो मैंने डिसाइड किया कि टेबल बनाऊँ तो मैंने क्या छोड़ दिया बनाना, चेयर। तो इस चीज़ का बनाने का जो कॉस्ट है क्या है, what I have sacrifice, what I have sacrifice is chair. So chair is the opportunity cost of making a table, ठीक है। और उसी तरह से यहाँ पे भी क्या है कि अगर उसने, जैसे कि यहाँ पे प्यून का भी जॉब उसने सेक्रीफाइस किया, at the same time he sacrifice the job of clerk also. So but ये तो था सेकेंड बेस्ट था, so second best is not called opportunity cost. What next best, यानी कि ये वाला जो उसने सेक्रीफाइस किया that is called opportunity. So cost of next best alternate foregone, ठीक है, ये है। उसके बाद हम देखते हैं इसमें PPC CURVE क्या होता है। PPC CURVE इंपॉर्टेंट है। पीपीसी, पीपीसी या PRODUCTION POSSIBILITY CURVE, प्रोडक्शन या इसको FRONTIER भी कहते हैं, PRODUCTION POSSIBILITY FRONTIER भी वो, हम इसे कहते हैं PPC CURVE को, तो ठीक है। सो ये है हमारा PPC CURVE। देखते हैं हम पढ़ते क्या होता है। देखो PRODUCTION POSSIBILITY CURVE क्या होता है कि ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, ये क्या होता है, ग्राफिकल Of possible combination, possible combination of two good that an economy can produce with given resources and technology. ठीक है। सो, हमने क्या देखा कि PPC का क्या होता है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, ग्राफ के फॉर्म में हम जो रिप्रेजेंट करते हैं, किसको रिप्रेजेंट करते हैं, possible combination of two goods that an economy can produce with the given resource and technology. यहाँ पे रिसोर्सेज लिमिटेड है, so that is called given resources, and technology भी फिक्स है, और उसी टेक्नोलॉजी या रिसोर्सेज से आप, अ, दो possible combination of two good that an economy can produce. तो ये हम देखते हैं, इसको बोलते हैं आपका, अ, PPC CURVE। ठीक है। अब, अ, सबसे पहले इसका एजम्पशंस है। एजम्पशन मतलब होता है क्या हम मान के चलते हैं तब जाके ये PPC CURVE अप्लाई होता है। एक तो कि amount of resources in the economy is fixed, मैंने अभी बताया ऊपर कि रिसोर्सेज फिक्स्ड है, रिसोर्सेज फिक्स्ड है, ठीक है। दूसरा, इकोनॉमी सिर्फ टू, टू गुड्स बना रहा है। वैसे तो we produce many goods but here we are producing only two goods, ठीक है। थर्ड जो है इसके अंदर कि रिसोर्सेज जो है फुल्ली एंड एफिशिएंटली यूटिलाइज है, रिसोर्सेज जो है are fully and efficiently utilised, ठीक है, ठीक है। और हम ये भी मान के चलते हैं इसमें कि resources can be transfer, uh, from production of one goods to another, so resources can be transfer, ठीक है, can be सो ये कुछ एजम्पशन है जो हम मान के चलते हैं इसमें, ठीक है। सो हमने देख लिया ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, PPC का क्या है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है of the possible combination of two goods that economy can produce the given resource and technology. हम समझेंगे इसको और आगे। अ, अब हमारे पास एक, अ, सपोज हम इसका ये बनाते हैं, अ, एक, अ, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी शेड्यूल बनाते हैं, ठीक है। PRODUCTION POSSIBILITY PPC का, अ, PRODUCTION POSSIBILITY SCHEDULE, ठीक है। कैसे बनेगा ये? सो हमने देखा PRODUCTION POSSIBILITY CURVE क्या होता है और कुछ उसके एजम्पशंस क्या क्या हैं। सो अब आता है PRODUCTION POSSIBILITY, POSSIBILITY SCHEDULE बनाते हैं हम। आ, ये है शेड्यूल जो बना हुआ है यहाँ पे, जैसे कि हम, आ, मान लो आपके पास लिमिटेड रिसोर्सेज हैं और दो गुड्स बना रहे हो। कौन कौन से गुड्स बना रहे हो? एक गन बना रहे हो आप और दूसरा बटर बना रहे हो। सो, आ, अगर मान लो आपने पूरे रिसोर्सेस, आ, पहला पॉसिबिलिटी है कि अगर पूरा रिसोर्सेस आप क्या कर रहे हो, गन पे लगा रहे हो, तो आपके पास कुछ भी नहीं बच रहा है। So there is zero production of butter है। दूसरा कॉम्बिनेशन क्या है कि अगर मान लो आपने सोचा कि नहीं मुझे थोड़ा, अ, बटर भी बनाना है, तो आपने एक यूनिट बटर बनाया, तो आपने कितना सेक्रीफाइस किया, वन यूनिट सेक्रीफाइस किया यहाँ पे। फिर आपने सोचा नहीं और होगा, और अलग कॉम्बिनेशन क्या है, थर्ड है। सो अगर मान लो कि if you are devoting the entire resources for the production of gun, then zero production of butter हो रहा है, ठीक है। लेकिन अगर मान लो कि पूरा का पूरा आप बटर पे लगा रहे हो, अ, अगर पूरा का पूरा रिसोर्सेस आप, अ, बटर पे लगा रहे हो, यहाँ पे बटर पे लगा रहे हो, तो आपका कितना बटर हो रहा है, सिक्स यूनिट बटर बना रहे हो। और अगर पूरा का पूरा रिसोर्सेस आप लगा रहे हो गन पे, तो आप मैक्सिमम कितना बना रहे हो, ट्वेंटी वन यूनिट, ठीक है, और ये सिक्स यूनिट बना रहे हो। सो ये तो दो एक्सट्रीम हो गया। एक एक्सट्रीम जाके where your entire resources is diverted for the production of gun, then you are able to produce, uh, twenty one units of gun. लेकिन दूसरा पॉसिबिलिटी क्या है कि सारा का सारा रिसोर्सेज जो है आप बटर पे लगा दो, then you are able to produce maximum amount of unit of butter, that is six unit. But in, इन दो एक्सट्रीम के बीच में और भी कॉम्बिनेशन हमारे पास बी है, सी है, डी है, ई है और एफ है। तो अगर मान लो कि हमने सोच लिया कि नहीं हमें थोड़ा बटर भी उगाना है, एक यूनिट बटर उगाना है, तो आपको एक यूनिट गन कम करना पड़ेगा पहला सिचुएशन में। दूसरा सिचुएशन में और एक यूनिट आपको उगाना है, मान लो एक से दो करना है, तो आप उसने आपने क्या किया कि, अ, जो सेक्रीफाइस है वो आप, अ, पहले हमने वन यूनिट किया था, अब यहाँ पे देखो हमने दो यूनिट कर रहे हैं यहाँ पे, बीस से अठारह हो रहा है, फिर और एक, एक यूनिट बढ़ाना है बटर तो आपने तीन किया सेक्रीफाइस, फिर एक और बढ़ाना है तो चार किया। सो हम क्या देखते हैं कि sacrifice goes on increasing, sacrifice जो है वो गोज। सो, एम ओ सी और एम आर टी क्या क्या होता है पहले हम देखें तो इसको, इसको समझते हैं टेबल को। एम ओ सी मतलब होता है कि marginal opportunity cost. Marginal opportunity cost मतलब होता है number of, number of commodity sacrificed to get one more unit of other commodity, one more unit of other commodity. ठीक है, हमने यहाँ पे और एक दूसरा और एक टर्म है जो हमें समझना है कि इसमें क्या होता है ना, rate at which, rate at which one commodity is sacrificed to get one more unit of other commodity. देखो दोनों में कोई फर्क नहीं है। फ़र्क क्या है इसके अंदर कि हम जब नंबर देखते हैं, मान लो हमने कितना सेक्रीफाइस, दो किया, तीन किया, चार किया, तो उसको बोलते हैं M O C, number of commodity sacrifice to get one more unit other commodity. अगर हम मान लो कि M R T, marginal rate of transformation, अगर हम, हम ये देखते हैं rate at which one commodity sacrifice, rate at which one commodity so rate at which one commodity sacrifice to get one more unit of other commodity, यहाँ पे हम रेट देखते हैं और इसमें हम देखते हैं नंबर। ठीक है, यही फ़र्क है दोनों में। अ, एक कमोडिटी पाने के लिए हमें कितना सेक्रीफाइस करना है उसको बोलते हैं M O C and M R T. But यहाँ हम रेट देखते हैं किस रेट में आप सेक्रीफाइस कर रहे हो, रेशियो देखते हैं, और यहाँ पे क्या देखते हैं हम, अ, इसको रेट या रेशियो बोल सकते हैं हम, रेशियो, और यहाँ पे हम बोलते हैं number of commodity sacrifice to get one more unit, हम कितना कमोडिटी सेक्रीफाइस करें। ठीक है, सो हम देखते हैं यहाँ पे ये कि, अ, एम आर टी या हो delta sacrifice upon delta gain. So देखो एम ओ सी क्या है, एम ओ सी क्या है कि पहला तो हमने कोई सेक्रीफाइस नहीं किया तो हमने डैश डाल दिया यहाँ पे। अब हम जब, जब हमने एक और यूनिट बनाना है बटर का तो हमने कितना सेक्रीफाइस किया, तो वन सेक्रीफाइस किया। फिर और एक बनाने के लिए हमने कितना, दो सेक्रीफाइस किया। और एक बनाने के लिए हम यहाँ देखो दो से तीन जाने के लिए कितना सेक्रीफाइस किया, एटीन से फिफ्टीन, यानी कि तीन सेक्रीफाइस किया हमने। और एक बनाने के लिए चार सेक्रीफाइस किया, और एक बनाने के लिए पाँच सेक्रीफाइस किया, और एक बनाने के लिए हमने छः सेक्रीफाइस किया। So this is called M O C. M O C मतलब number of unit sacrifice to get one more unit of other commodity. और एम आर टी मतलब रेशियो होता है, तो पहला तो डैश हो जाएगा। अब इसमें क्या है कि हमने अगर हमें निकालना है इस फॉर्मूला से, तो हमने एक बटर पाने के लिए कितना सेक्रीफाइस किया, वन। सो एम आर टी क्या हो जाएगा, M R T one upon one, that इसको बोलते हैं वन इज टू वन लिख सकते हैं, ठीक है। एक सेक्रीफाइस किया, एक गेन किया। दूसरे में क्या हमने कितना सेक्रीफाइस किया, पहले सेक्रीफाइस लिखते हैं यहाँ पे, तो टू अपॉन वन यानी कि टू इज टू वन हो जाएगा। उसके बाद थर्ड में थ्री अपॉन वन हो जाएगा यानी कि थ्री इज टू वन हो गया। फोर अपॉन वन हो जाएगा, फोर इज टू। तो इस तरह से हम ये सारे निकाल सकते हैं एम आर टी, ठीक है। सो ये एम आर टी हो गया। आ, अब ये क्वेश्चन आता है कि हम क्यों सेक्रीफाइस गोज ऑन इंक्रीजिंग, क्यों सेक्रीफाइस जो है ये, पहले हमने एक सेक्रीफाइस किया, दो सेक्रीफाइस किया, फिर तीन सेक्रीफाइस किया। सो इसके पीछे आ, ये एजम्पशन है हमारा आपको कि रिसोर्सेज आर, रिसोर्स ये है ना, resources can be transform, resources are not equally efficient for the production of all the goods. क्या है उसका कि resources are not equally efficient. Why we keep on sacrificing more and more, क्यों हम ज़्यादा ज़्यादा सेक्रीफाइस करते हैं, क्योंकि रिसोर्सेज जो है that is not fully resources. देखो क्यों हम सेक्रीफाइस ज़्यादा करते हैं, because resources are not equally efficient for the production of all the goods, for the production of all the goods, ठीक है। मतलब क्या होता है कि अगर मान लो हमारे पास एक प्लॉट ऑफ लैंड है, ठीक है, तो ये प्लॉट ऑफ लैंड जो है ये बेस्ट सूटेड है for the production of rice, ठीक है, तो आप इसको पूरा यूटिलाइज करो। लेकिन मान लो आपको इकोनॉमी ने डिसाइड किया कि नहीं हमें इसमें वीट भी उगाना है, <clears throat> तो अगर वीट उगाना है तो आप क्या करोगे, आप सबसे पहले, क्योंकि ये तो लैंड है बेस्ट सूटेड राइस के लिए है, आप वीट उगाना चाहते हो तो first you have to divert best quality of this land, सबसे अच्छा क्वालिटी लैंड पहले डाइवर्ट करोगे आप प्रोडक्शन ऑफ वीट के लिए। सो आपको मान लो कि आपने एक यूनिट, यूनिट आपने प्रोड्यूस किया वीट इसमें, ठीक है। अब आपको लग रहा है कि नहीं मुझे और एक यूनिट प्रोड्यूस करना है, तो क्योंकि आपने पहले सबसे अच्छा लैंड जो है डाइवर्ट कर दिया था, अब आपको जो डाइवर्ट करना है, अ, उतना ही बनाने के लिए you have to divert more, तो टू, टू यूनिट आपको डाइवर्ट करना पड़ेगा फिर, तो अब जाके एक यूनिट और बनेगा। अब आप मान लो कि और एक यूनिट बनाना है, तो पहले तो आपने सबसे अच्छा लैंड दे दिया था एक यूनिट के लिए, तो आपको एक, मान लो एक यूनिट में हंड्रेड की सपोज मान लो, अब दूसरा यूनिट में और हंड्रेड के जी बनाना है आपको। सो, अगर आपको उतना ही उगाना है दोबारा से तो you have to divert more land, क्योंकि अच्छा ज़मीन तो आपने ऑलरेडी डाइवर्ट कर, कर दिया है पहला यूनिट उगाने के लिए। अब आपके पास ज़मीन है उससे कम क्वालिटी का है। सो, अगर आपको उतना ही यूनिट फिर से उगाना है तो you have to divert more, and that is the reason why the sacrifice goes on increasing. पहले हमने एक सेक्रीफाइस किया था यहाँ पे एमओसी जो है उसका दो तीन चार पाँच छः, हम्म, और दिस that so अगर मान लो क्वेश्चन ये पूछते हैं कि why MOC goes on increasing, तो हमें लिखना है because resources are not equally efficient for the production of all the goods, and if you want to produce another good for which the resources are not best suited, then you have to keep on increasing more and more, uh, if keep on sacrificing more and more to produce, uh, one more unit of other commodity. ठीक है, ये, uh, ठीक है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। उसी और एमआरटी जो है हम देखते हैं कि रेशियो जो है यहाँ पे बढ़ रहा है, एक के लिए हम एक, अ, अ, सेक्रीफाइस करें, फिर दो सेक्रीफाइस, तीन सेक्रीफाइस, चार पाँच सेक्रीफाइस कर रहे हैं। So this is the reason why MOC keep on increasing. ठीक है, अब यह है PRODUCTION POSSIBILITY CURVE है, अ, गन और बटर का। तो हम, हम, हमने क्या देखा यहाँ पे कि, अ, अगर मान लो कि यहाँ पे हम, अ, वाई एक्सिस पे गन ले रहे हैं और एक्स एक्सिस पे बटर ले रहे हैं, अ, अगर हमारा रिसोर्सेस जो है फुली यूटिलाइज है, अ, इसके लिए गन के लिए, अगर हम जो रिसोर्सेज है डाइवर्ट कर रहे हैं मान लो गन के लिए, तो हम 21 यूनिट ऑफ गन प्रोड्यूस कर सकते हैं। सो पहला पॉसिबिलिटी हमारा ये हो गया 21 यूनिट। दूसरा जो है कि अगर हम पूरा का पूरा रिसोर्सेज बटर के लिए सप्लाई, अ, यूज़ कर रहे हैं तो हम, हम, अ, 6 यूनिट ऑफ बटर प्रोड्यूस कर रहे हैं। लेकिन हमने डिसाइड किया नहीं, हमें एक यूनिट, अ, गन बना, बटर बनाना है, तो हमने पहले 1 सेक्रीफाइस किया। ठीक है, सो वन इज टू, अ, वन हो गया। अब हमने सोचा नहीं और हमें एक बनाना है बटर, तो और बनाने के पहले दो सेक्रीफाइस किया, 21 से 18 हो गया। फिर और एक बनाना है तो हमने 3 सेक्रीफाइस किया। इस तरह sacrifice goes on increasing. Why? Because resources are not fully and efficient, uh, are not suitable for the, uh, equally efficient for the production of both the goods. So that is the reason why we keep on increasing the sacrif-, uh, sacrifices to get one more unit of butter. एक और बटर पाने के लिए हम इसको सेक्रीफाइस करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा सेक्रीफाइस कर रहे हैं। ठीक है, एमओसी मैंने बताया आपको क्या था, एमओटी भी बता दिया क्या है। तो इस तरह से, अ, PPC CURVE हमने देखा। अभी कुछ प्रॉपर्टी है PPC CURVE का। प्रॉपर्टी मतलब क्या होता है कि क्या क्या फीचर है, हाँ, प्रॉपर्टी और फीचर ऑफ PPC CURVE। ठीक है, सबसे पहला तो है कि it slope downward, it slope downward. पहला है PPC CURVE, PPC CURVE slope downward.
और दूसरा हम देखेंगे, देखो ये PPC CURVE क्या है, कैसे होता है, ऐसे हो रहा है, ठीक है। PPC ये आपका एक्स है और वाई है, सो ये PPC CURVE है। क्यों डाउनवर्ड सेक्रीफाइस, डाउनवर्ड की तरफ देखो ये, अ, स्लोप डाउनवर्ड क्यों डाउनवर्ड होता है? देखो हम इकोनॉमिक्स में ये देखते हैं कोई भी हम कर्व बनाते हैं जिसमें कि हम एक यूनिट को कम करते हैं दूसरा को बढ़ाते हैं, वन वेरिएबल को कम करते हैं दूसरा को बढ़ा, अ, इंक्रीज करते हैं, then that curve has to slope downward only. So this is the reason why PPC CURVE. So यहाँ पे क्या हो रहा है कि हम एक को कम कर रहे हैं दूसरा को बढ़ा रहे हैं, फिर एक को कम कर रहे हैं दूसरा को बढ़ा रहे हैं। So whenever we make any, uh, curve in economics in which one variable is, is reduced and other one is increased, then it has to slope downward, ठीक है। दूसरा क्या है कि PPC CURVE जो है वो concave to the origin है। PPC CURVE जो है is concave. What is concave to the origin? देखो ऐसे है ये, ठीक है। PPC CURVE concave to the origin है। इसका मतलब क्या होता है और क्यों होता है ऐसा, ठीक है। देखो PPC CURVE concave होने का कारण जो है कि इंक्रीजिंग एमआरटी, जो एमआरटी मैंने बताया था ना कि हम एक पाने के लिए पहले हम एक सेक्रीफाइस करते हैं, फिर हम दो सेक्रीफाइस करते हैं, फिर तीन सेक्रीफाइस करते हैं। So this is because of this reason जो है आपका PPC CURVE concave to the origin होता है। जैसे हमने यहाँ पे देखा कि हमारा एमआरटी जो है, अ, एम, एमआरटी जो है पहले वन इस टू वन है, फिर टू इस टू वन है, इसके, इसके बारे में मैंने समझा चुका हूँ आपको। और जो ये कनकेव टू द ओरिजिन है, it is because of this reason कि MRT goes on, uh, goes on increasing. So increasing MRT, uh, because of this reason जो PPC CURVE जो होता है वो आपका कनकेव टू द ओरिजिन, ऐसे नहीं होता है या स्ट्रेट लाइन नहीं होता है, बल्कि ऐसे होता है। एंड इस it is because of increasing MRT. मैंने एमआरटी के बारे में समझाया आपको। आ, ये अब है कि अटेनेबल कॉम्बिनेशन कौन कौन से हैं। देखो अटेनेबल कॉम्बिनेशन मतलब होता है वो कॉम्बिनेशन जो कि हम अटेन कर सकते हैं इकोनॉमी। तो अगर हम अटेनेबल कॉम्बिनेशन क्या है, अगर हम PPC CURVE बनाते हैं यहाँ पे और ये है हमारा ए, मान लो एक हो गया ए, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये सारे पॉइंट हैं। ए हो गया, बी, सी और डी, ठीक है। तो हम जो भी पॉइंट, अगर मान लो एक पॉइंट हम यहाँ पे ई ले लेते हैं और यहाँ पे एफ ले लेते हैं, सो यहाँ पे हम क्या देखते हैं कि आ, जो पॉइंट PPC CURVE पे है वो अटेनेबल है, क्योंकि आ, और not only attainable but also ये भी अटेनेबल है, बट हम बताऊंगा इस ई के बारे में। लेकिन इस पे जो पॉइंट है ना PPC CURVE पे ए बी सी डी, ये अटेनेबल भी है एज वेल एज इन आ, कोई भी हम कॉम्बिनेशन बनाते हैं तो उस समय रिसोर्सेज जो है फुल्ली यूटिलाइज हो रहा है, एफिशिएंटली यूटिलाइज हो रहा है। Then we are on PPC CURVE and we can I mean achieve all the possible combination what is there on the PPC CURVE. But इसमें एक चीज़ ये है कि रिसोर्सेज जो है वो फुल्ली यूटिलाइज्ड है, एफिशिएंटली यूटिलाइज है, लेकिन ये भी अटेनेबल है, लेकिन यहाँ पे रिसोर्सेज जो है फुल्ली यूटिलाइज नहीं होगा। सो, और ये जो है beyond our capacity to produce, क्योंकि हमारा रिसोर्सेज इतना है ही नहीं कि हम यहाँ तक पहुँच सके। सो ये अनअटेनेबल है और ए बी सी डी और ई जो अटेनेबल है, बट फ़र्क क्या है ए बी सी डी में कि ए बी सी डी पे जो कॉम्बिनेशन है उसमें हम अटेनेबल तो है, और दूसरी बात है कि रिसोर्सेज जो हमारा फुल्ली और एफिशिएंटली यूटिलाइज भी हो रहा है, लेकिन इस सिचुएशन पे क्या हो रहा है कि रिसोर्सेज जो है are not fully and efficiently utilize, ठीक है। सो ये होगा अटेनेबल और अनअटेनेबल कॉम्बिनेशन क्या क्या है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि PPC CURVE किस, क्या देखो क्या PPC CURVE can be, जैसे मान लो कि हम, हम एक ये PPC CURVE जो है का शेप क्या क्या है। एक तो पहला तो मैंने बताया था कि जो जनरली ऐसा होता है, ठीक है, आ, ये मैंने बता दिया। एक और हो सकता है पॉसिबिलिटी ऐसे भी हो और एक पॉसिबिलिटी हो ऐसे भी हो। तो क्या ये हो सकता है दूसरा पॉसिबिलिटी या तीसरा पॉसिबिलिटी? ये तो है ठीक है, हमने देखा। दूसरा भी हो सकता है अचीव कर सकते हैं, तीसरा भी अचीव कर सकते हैं। ये कब अचीव कर सकते हैं? जबकि rate of sacrifice and rate of gain जो है वो इन सेम रेशियो हो। जैसे मान लो हमने एक सेक्रीफाइस कर रहे हैं, एक गेन कर रहे हैं, और एक सेक्रीफाइस कर रहे हैं और एक गेन कर रहे हैं, और एक सेक्रीफाइस कर रहे हैं। So when the M R M R T जो है ना वो वन इज टू वन हो, फिर दूसरा वन इज टू वन हो, फिर one is to one, M R T in the same हो, या एक एम ओ सी जो है, एम ओ सी एक सेक्रीफाइस एक गेन हो रहा है, फिर एक सेक्रीफाइस एक गेन हो रहा है, उस सिचुएशन में ये स्ट्रेट लाइन हो सकता है, ठीक है। और इट कैन ऑल्सो बी जो it can, मैंने ये बताया था कि यहाँ पे क्या होता है, it can concave to the origin, convex, ये इसको बोलते हैं कन्वेक्स, ये कनकेव है, ठीक है। तो it can also be convex to the origin, लेकिन इसमें क्या होता है कि आपका हमने एक पाने के लिए एक सेक्रीफाइस किया। आ, पहले हम जैसे मान लो कि आ, हम हम जनरली इसमें क्या होता है कि ये एम आर टी जो होता है वो, वो इंक्रीज होता है, लेकिन अगर एम आर टी डिक्रीज होगा तो अगर M R T, M R T decrease होगा तो, तो क्या होगा, ये कन्वेक्स टू the origin है। एम आर टी इंक्रीज होगा तो ये होगा, और एम आर टी अगर कांस्टेंट है तो स्ट्रेट लाइन होगा ये, ठीक है। सो ये हमने देख लिया। और एक चीज़ है हमें यहाँ देखना है कि ठीक है, PPC CURVE का शेप कौन-कौन से तरह का हो सकता है, और ग्रोथ ऑफ रिसोर्सेज, ठीक है, कब हो सकता है ग्रोथ ऑफ या शिफ्ट इन, हम देखते हैं shift in PPC curve, shift in PPC curve, ठीक है, शिफ्ट इन पीपीसी। जैसे मान लो कि हम एक PPC CURVE बनाते हैं पहले, तो ये ऐसे बनता है PPC CURVE, ये वाई हो गया, ये एक्स हो गया, ठीक है, ये जीरो हो गया। मान लो हम यहाँ पे गन्स ले लेते हैं और बटर ले लेते हैं, ये हो गया PPC CURVE, ठीक है। शिफ्ट कब होगा, जब हम आगे की तरफ बढ़ जाएंगे, shift of PPC CURVE। Shift मतलब यहाँ पे ये राइटवर्ड शिफ्ट है, क्या है, वर्ड शिफ्ट है। और राइटवर्ड शिफ्ट कब होता है, जबकि there is growth. Rightward shift कब होता है, growth of resources and technology. अगर मान लो टेक्नोलॉजी कब होता है, इसका दो कंडीशन है, एक तो ग्रोथ ऑफ रिसोर्सेज और दूसरा अपग्रेडेशन ऑफ टेक्नोलॉजी, ठीक है। दो चीज़ होने से हम राइटवर्ड शिफ्ट हो जाते हैं। मान लो रिसोर्स, हम अगर रिसोर्सेज में ग्रोथ होता है या अपग्रेड ऑफ टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी बेटर होता है तो हम ज़्यादा प्रोड्यूस करते हैं। और दूसरा क्या होता है, कभी-कभी हम, आ, ये हो गया आपका, आ, दूसरा जो है वो लेफ्टवर्ड शिफ्ट है, लेफ्टवर्ड शिफ्ट है। ये कब होता है, जब, आ, डिक्लाइन इन, आ, डिक्लाइन इन ये रिसोर्सेस, ठीक है, यहाँ पे डिक्लाइन हो जाता है, डिक्रीज इन रिसोर्सेज, ठीक है। आ, एक तो है डिक्रीज इन रिसोर्सेज और दूसरा जो है डिग्रेडेशन इन टेक्नोलॉजी, ठीक है। ये दो, ये हो गया शिफ्ट कैसे होता है। और एक होता है रोटेट। रोटेट मतलब क्या हो गया कि अगर मान लो हम rotate of, rotation of, PPC CURVE, ठीक है, अगर हम इसको ये बनाते हैं, आ, ये जैसे मान लो कि हमारा ये है, वाई है, एक्स है, गुड है, आ, यहाँ पे गन है और यहाँ पे बटर है, जीरो है। अब, अब अगर मान लो कि इस बटर का टेक्नोलॉजी बेटर हो रहा है तो हम ज़्यादा बटर बनाएंगे, ठीक है। और अगर मान लो बटर का टेक्नोलॉजी कम हो रहा है तो हम कम बटर बनाएंगे। तो इसको बोलते हैं हम रोटेशन, आइदर लेफ्टवर्ड और राइटवर्ड फॉर वन गुड्स। और वही अगर मान लो कि इसका टेक्नोलॉजी में फ़र्क आता है, यहाँ पे हमने इसको, इसका टेक्नोलॉजी को कांस्टेंट माना है, ठीक है, सिर्फ इसका, आ, अगर टेक्नोलॉजी बेटर हो रहा है तो हम ज़्यादा बना रहे हैं, कम हो रहा है तो हम कम बना रहे हैं, ठीक है। और दूसरे में हम क्या बनाएंगे इस तरह से कि यहाँ पे ये गन है और ये बटर है, ये जीरो है, वाई है और एक्स है। तो अगर मान लो गन का टेक्नोलॉजी बेटर हो रहा है तो we will produce more of gun, और इसका टेक्नोलॉजी अगर कम हो रहा है तो हम इसको कम बनाएं। तो इस तरह से इसको बोलते हैं हम रोटेशन ऑफ, uh, PPC curve, ठीक है। सो हमें समझ में आया। थैंक, uh, अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें and, uh, also press the bell icon कि जो नेक्स्ट चैप्टर का वीडियो जो अपलोड हो तो आपको आसानी से पता चल जाए। So thank you for watching, thank you.